सूखते हलक की प्यास कैसे बुझेगी? जलदाय विभाग की लापरवाही कब थमेगी? टॉप टेन से बाहर हुआ सूबे का नाम। पेयजल कार्यक्रम में मिला ग्यारहवां पायदान। ये प्यास कैसे बुझेगी?
नमस्कार, बिग बुलेटिन में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ धर्मराज सिंह। सूबे में लोगों को पीने लायक पानी हम कब तक मुहैया करवा पाएँगे, सवाल तब है जब हम राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल प्रोग्राम में पिछड़ते जा रहे हैं। आईएमआईएम की वेबसाइट पर जलदाय विभाग के छह महीनों के काम के आधार पर रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें हम टॉप टेन से भी बाहर हो गए हैं। अब सवाल है कि सूखते हलक की प्यास कैसे बुझेगी। आज बिग बुलेटिन में हम इस मुद्दे पर बात करेंगे। इस पर हम चर्चा की शुरुआत करें उससे पहले आप ये रिपोर्ट देखिए।
राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम में कभी सूबे का आता था पहला नाम, सम्मान में मिला था करीब 500 करोड़ का इनाम। अब आई है छमाही रिपोर्ट, राजस्थान का स्थान पहुँच गया है ग्यारहवें पायदान। सूखते हलक से छीन लिया गया है पानी की एक एक बूंद का कतरा, क्योंकि लोगों को साफ पानी पहुँचाने का लक्ष्य इस बार सिर्फ 14 फीसदी तक ही पहुँचा। आईएमआईएम पर डाली गई है विभाग की छह महीने की प्रोग्रेस रिपोर्ट, जिसने खोली है जलदाय विभाग के काम की पोल।
जो रिपोर्ट आई है राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल योजना की, उसमें लग रहा है कि हम मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, यूपी से भी हम पिछड़े हुए हैं। यहाँ तक कि है कि हम दसवें नंबर में भी नहीं आ रहे हैं। तो इसका मतलब है कि सरकार पेयजल योजनाओं के प्रति भी संवेदनशील नहीं है।
जलदाय विभाग की तरफ से चालू वित्तीय वर्ष में दो हज़ार सात सौ उनसठ प्रभावित हैबिटेशन को पीने लायक पानी पहुँचाने का टारगेट मिला था, लेकिन विभागीय लापरवाही की वजह से ये आंकड़ा सिर्फ तीन सौ तिरानवे हैबिटेशन तक ही पहुँच पाया है। साल 2011-12 के दौरान राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल कार्यक्रम में राजस्थान का नाम नंबर एक पर था, लेकिन महज छह महीने की रिपोर्ट में ही सूबे का नाम टॉप टेन से बाहर हो गया।
नहीं देखो, ऐसा नहीं है। पिछले कांग्रेस सरकार ने इस ओर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और पिछले ग्यारह बारह में हुआ लेकिन बारह तेरह का जो आंकड़ा है उस आंकड़े में और अब के आंकड़े में काफ़ी अंतर है। उन्होंने कुछ नहीं किया। अभी हमारी सरकार आई है, इसको उठाया है, ये तो आंकड़े चलते रहते हैं। बाकी निश्चित रूप से ग्रामीण पेयजल योजना पर माननीय वसुंधरा जी की सरकार ने बहुत जोर दिया है और पूरी तरह से सरकार सजग है।
गरीब के सूखते गले को तर करने के लिए सरकार के पास पानी नहीं है। जो योजना शुरू की गई थी उसे भी खामियों के साथ शुरू किया गया, लेकिन नेताओं की बयानबाजी से ऐसे लगता है जैसे वो अपने बयानों से ही कुआँ खोद लेंगे।
ब्रजेश सिंह के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, समाचार प्लस।
तो रिपोर्ट आपने देख ली और अब इससे मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे कि आखिरकार राजस्थान में जो सबसे बड़ा मुद्दा हमेशा से रहा है, कोई भी चुनाव हो, पीने के पानी की समस्या सबसे बड़ी रही है और यही मुद्दा हमेशा चुनाव के दौरान रहते हैं, लेकिन फिर भी इसमें कोताही क्यों बरती जाती है। और इस चर्चा में मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के नेता लुम्बाराम चौधरी साहब जुड़ रहे हैं और कांग्रेस पार्टी के नेता शारदाकांत शर्मा साहब। आप दोनों का स्वागत है और हमारे साथ हमारे मैनेजिंग एडिटर amitabh agnihotri जी भी हैं। शुरुआत लुम्बाराम चौधरी जी आपसे ही करूंगा। आखिरकार जलदाय विभाग जिसे राजस्थान के घर घर तक स्वच्छ पानी, पीने लायक पानी पहुंचाने की जिम्मेदारी जवाबदेही है, जब ऐसे मामलों में पिछड़ जाती है तो जवाबदेही क्यों नहीं तय की जाती है, ऐसे लोगों पर कार्रवाई क्यों नहीं की जाती है?
हेलो
जी, आवाज आ रही है आपको?
हाँ सर, हाँ सर, आवाज आ रही है। माननीय हमारे सरकार, माननीय वसुंधरा राजे जब सरकार में आई उसी समय से पेयजल के लिए बिल्कुल चिंता कर रही है। जैसे कि अभी जो अभी आप, आपने आंकड़ों के लिए बता रहे थे, आंकड़ा 2003 से लगाकर 2008 आठ के अंदर जिस जिस समय हमने सरकार छोड़ी उस समय का आंकड़ा आप देखें, हमारे जैसे गुजरात का पानी आ रहा था उससे पहले 5 साल से वो, वो, वो पेंडिंग पड़ा था और 2003 के अंदर सरकार ने 2 साल के अंदर सारे पैसे भर करके नर्मदा का पानी राजस्थान को लाया गया और ऐसी की ऐसी योजना करके उन्होंने 2008 तक के जो आंकड़े थे वो उन्होंने किए थे। अभी जो अभी आप कह रहे हो उनके अंदर 6 महीने हुए, छह, छह सात महीनों के अंदर लोकसभा के इलेक्शन आए और इलेक्शन आने के कारण ये जो अभी भी जो पहले इन्होंने व्यवस्था की थी ऐसी की ऐसी व्यवस्था करेगी और हमारी सरकार बहुत बढ़िया काम कर रही है और सभी जगह पानी पहुंचा रही है। अभी वर्तमान में नर्मदा का पानी जहां जहां नहीं पहुंचा था उसी योजना को तैयार करके अभी सिरोही और पाली के लिए उसी योजना बनाने के लिए योजना प्लान तैयार करने के लिए 26 लाख रुपए की स्वीकृति की गई है। जवाई पूर्ण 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 बनने के लिए, माई बांध के पानी लाने के लिए, जो गुजरात में पानी जा रहा है उसी पानी को यहाँ पे राजस्थान में लाने के लिए उसकी योजना को चालू की है।
जी चलिए लुम्बाराम चौधरी साहब, लुम्बाराम चौधरी साहब, अब मैंने जो सवाल पूछा था घूम के उसी पर आऊंगा।
जी
सीएमओ, सीएमओ हर हफ्ते हर महीने रिपोर्ट लेती है पूरे राजस्थान में पानी की समस्या को लेकर। वहां पर तो आपके जलदाय विभाग के अधिकारी झूठी रिपोर्ट देते हैं, उनका, उनका कहना होता है कि राजस्थान में पानी की दिक्कत नहीं है।
जी
आपसे बेहतर कोई नहीं समझता होगा, आप खुद राजस्थान में रहते हैं, पानी की समस्या है या नहीं है। यहां पर, अ, शारदाकांत जी, ये जो समस्या बात रिपोर्ट सामने आई है, कहीं ना कहीं जलदाय विभाग राजस्थान के अंदर सफेद हाथी साबित हो रहा है।
जी
धर्मराज जी, सबसे पहले तो ये मालूम करना चाहिए, मेरे साथ बहस में शामिल हैं भाजपा के वरिष्ठ नेता चौधरी साहब, जलदाय मंत्री कौन है राजस्थान में?
अगर इतनी ही चिंतित हैं वो पानी की समस्या को लेकर के माननीय मुख्यमंत्री जी, तो जलदाय मंत्री कौन है, शायद सरकार इस बात को सोच सके गंभीरता से। और अगर पानी की समस्या कहीं नहीं है राजस्थान में, बड़ी चिंतित हैं, तो फिर सीकर में अभी क्या हुआ था? औरतें सड़क पर आ गई मुख्यमंत्री के काफिले के सामने। एक बहुत बड़ा साहस चाहिए मुख्यमंत्री के काफिले को रोकने के लिए, लेकिन प्यासे हलक मजबूर कर देते हैं सरकार का सामना करने के लिए। ये तो सरकारी संगठन के पदाधिकारी लोग हैं, इनको तो बहुत कुछ कहना है, लेकिन अगर आंकड़ों पर जाएँ तो राष्ट्रीय मिशन जो अभी है चल रहा है, उसके आंकड़ों में गांवों में पानी की गुणवत्ता जांचने के लिए ट्रेनिंग में छह में से जीरो अंक मिले हैं राजस्थान को। प्रयोगशालाओं में पानी की जाँच के लिए चार में से 0.74 अंक मिले हैं। फील्ड में पानी की जाँच के लिए छह में से 0.15 अंक मिले हैं। उप जिला स्तर पर लैब स्थापना में तीन में से जीरो अंक मिले हैं। ग्रामीण क्षेत्र में वाटर सैनिटेशन कमेटी के सदस्यों की ट्रेनिंग छह में से जीरो। स्कूलों में स्वच्छ जल उपलब्ध कराने के लिए जलमणि कार्यक्रम दो में से जीरो। अब बहुत चिंतित है मुख्यमंत्री जी इन बातों को लेकर के, क्योंकि लोकसभा के चुनाव आ गए थे।
बिल्कुल बिल्कुल शारदा जी, समस्या गंभीर है, समस्या गंभीर है। अमिताभ जी आ, के पास मैं आऊँगा। अमिताभ जी, कहीं ना कहीं जलदाय विभाग के अधिकारी लापरवाही से इनकार नहीं किया जा सकता, और क्योंकि कार्रवाई नहीं होती है, जवाबदेही तय नहीं की जाती है, इसलिए समस्या लगातार विकराल होती जा रही है।
देखिए, बाबू चपरासी लापरवाह है, ये छोटी बात होती है। जो हुकूमत चला रहे हैं वो भक्ति भाव में लीन है, भजन गा रहे हैं, ये बड़ी चिंता की बात है।
अरे साहब साहब शर्मा जी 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 सर जी।
भाई लुम्बाराम जी, लुम्बाराम जी, नहीं अब सुनना होगा, अब बीच में नहीं, है ना। वो भजन गा रहे हैं, कीर्तन कर रहे हैं, ये कीर्तन का समय है। अभी उससे पहले भाजपा के कोई नौजवान गुमनाम चेहरे बता रहे थे हमको कि ये तो आंकड़े हैं, चलते रहते, इनका क्या है। मुख्यमंत्री जी गंभीर हैं, आपकी गंभीरता को ओढ़े के बिछाएँ। मेरे गाँव में पानी नहीं, मैं लुम्बाराम चौधरी की बात पर यकीन कैसे कर लूँगा? मैं परनामी की बात पर यकीन नहीं करूँगा, कटारिया की बात पर यकीन नहीं करूँगा, वसुंधरा राजे सिंधिया की बात पर यकीन नहीं करूँगा। भाई अंधा तब पतियाई जब कौरी भर पाए। मैं लुम्बाराम चौधरी के कहने से मान लूँगा कि राजस्थान में पानी की समस्या नहीं रही और मुख्यमंत्री जी बहुत गंभीर हैं। नहीं लुम्बाराम जी अभी नहीं, आपका अवसर दूँगा तब बोलिएगा, तब तक सोच के रखो दिमाग में। इसके अलावा कि माननीय मुख्यमंत्री बहुत गंभीर है, इसके अलावा कोई तर्क सोचिए। ये तर्क सुनते सुनते मैं पक गया। ये पार्टी की मीटिंग्स में करिए प्रशंसा का भाव, ये सार्वजनिक मंचों पर नहीं, टीवी पर नहीं। ये जो आंकड़े आए हैं ये राजस्थान ने नहीं बनाए, ये कांग्रेस ने नहीं बनाए, ये किरोड़ीलाल मीणा के दफ्तर से नहीं आए, ये भारत सरकार के आंकड़े हैं। भारत सरकार मतलब, हालाँकि कहना नहीं चाहिए लेकिन फिर भी कह दूँ लुम्बाराम चौधरी की समझ के लिए, उसी पार्टी की सरकार भारत सरकार है जिस पार्टी की सरकार राजस्थान की सरकार है। उसने ये आंकड़े जारी किए। 12-13 में राजस्थान कितने स्थान पर था?
पहले पायदान पे था 2011 बाद।
पहले पायदान पर था। जल के कार्यक्रमों में। लुम्बाराम जी, ठीक? और आज किस पायदान पर पहुँच गया? ग्यारहवें पर। यह गंभीरता है तो ऐसी गंभीरता से खुदा बचाए, रहम करो, मालिक दया करो राजस्थान पर, इतनी गंभीरता को वापस ले लो। मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि इतनी गंभीरता अगर आपने और छह महीने जारी रखी तो राजस्थान हिंदुस्तान में सबसे नीचे खड़ा होगा। अगर आपकी सरकार इतनी ही गंभीर बनी रही, उसकी गंभीरता को कम कराइए, मेरा निवेदन है। शारदाकांत शर्मा ने जो आंकड़े बताए, ये आंकड़े किसी ने अपनी जेब से निकाले हैं? पानी से जुड़ी किसी भी योजना में आपको ज़ीरो से ज़्यादा अंक नहीं मिल रहा। ये मूल्यांकन मैंने किया है, ये कांग्रेस ने किया है। और फिर भी हमको ये समझाने की कोशिश हो कि माननीय मुख्यमंत्री जी बहुत गंभीर है, सरकार बहुत गंभीर है और सब अच्छा हो जाएगा। ये सत्यनारायण की कथा हो रही क्या? कि पंचम अध्याय की जय पंजीरी खाओ, घर जाओ। तर्क पर बात करिए, कौन गंभीर है, कौन अगंभीर है, कौन माननीय है, कौन थोड़ा कम माननीय, इस बहस में मैं नहीं पढ़ता। मुझे तर्क से समझाए भारतीय जनता पार्टी कि हाँ हमने ये किया, तब मैं समझूँगा। आप पहले स्थान से ग्यारहवें स्थान पर आ गए। क्या कर रही है सरकार, क्या कर रहा है जलदाय विभाग? कितने अधिकारियों को टांग दिया आपने? ये पार्टी का दफ्तर नहीं है, ये सात करोड़ लोग सुन रहे हैं लुम्बाराम जी, राजस्थान भर के लोग। यहाँ ऐसा बोलेंगे तो लोग आपका कुर्ता पकड़ लेंगे जब आप निकलोगे गाँव में, पता है ना?
बिल्कुल बिल्कुल सही।
वो कहेंगे चौधरी साहब आप तो झूठ बोल रहे थे, हमारे यहाँ तो पानी नहीं आता, और आप वहाँ कह रहे थे सब बढ़िया होगी व्यवस्था। इसलिए हमारी आपकी ज़िम्मेदारी जनता के लिए भी है, जनता हमारी मालिक है।
भाई अब्दुल चौधरी साहब, मैं मैं आपसे निवेदन करना चाह रहा हूँ।
जी बोलिए।
सर सर मैं निवेदन करना चाह रहा हूँ, आप आप जा रहे हो आंकड़ों पे और मैंने जो बात बताई है उसी बिल्कुल फैक्ट बात बता रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ कि मुझे आप किसी भी गाँव में जाना पड़ेगा, किसी भी शहर के अंदर जाना पड़ेगा, तो मैंने जो आंकड़े बनाए हैं कि जो पानी जा रहा है उसी पानी को रोक करके हम राजस्थान में ला रहे हैं और लोगों को पिलाने के लिए ला रहे हैं।
जी। लुम्बाराम चौधरी, लुम्बाराम चौधरी आप तो चौधरी साहब आप तो छोटे, चौधरी साहब आप तो छोटे कार्यकर्ता हो, चौधरी साहब आप तो छोटे कार्यकर्ता हो।
और ये योजना हमारी सरकार मुख्यमंत्री महोदय बनते ही हमारे उन्होंने ये योजना चालू की है, तुम्हारे आंकड़े कुछ भी हो जाए।
पानी की स्थिति ये है, पानी की स्थिति ये है कि मुख्यमंत्री को का भी घेराव करने पर आमादा हैं लोग।
हाँ जी,
आप हमको समझा रहे हैं।
अरे सर, आप शायद मैं कह रहा हूँ कि आप मैं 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 ज़रूर छोटा छोटा कार्यकर्ता हूँ, उसके अंदर दो राय नहीं है, मगर गाँवों में क्या स्थिति है उस छोटे कार्यकर्ता को ही मालूम है सर क्या गाँवों में क्या स्थिति थी और अभी गाँवों में क्या स्थिति बना रहे हैं। और आप पानी के लिए जो कह रहे हो वो पानी के लिए मैं आपको ये ये जो मैंने आंकड़े दिए हैं कि मैं कहूँगा माई का पानी जा रहा था, पाँच साल से जा रहा था, उसके लिए हमने पहले भी मांग की थी। माई का पानी पुन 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 भ्रमण के लिए सरकार ने कोई ध्यान नहीं दिया। नर्मदा के पानी की योजना के लिए हमारे जो दो हजार छह और सात के अंदर माननीय मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, जिन्होंने गुजरात का पानी ला करके उसके हमारे जो एरिया के अंदर उन्होंने पिलाया था, वो योजना पाँच साल के अंदर उन्होंने ठंडे बस्ते में पड़ी थी, उसके अंदर क्या किया है उसके अंदर बतावे।
लुम्बाराम जी लुम्बाराम जी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पुरानी बात नहीं दोहराओ।
और जी
आपकी सरकार ने जापान और अमेरिका का भी पानी वो ले आए हो, राजस्थान में मैं मान लेता हूँ, लेकिन मुझे ये समझा, मेरी बात सुन लो भाई, मैं तो गाँव देहात की बात बोलता हूँ।
सर गुजरात के वो नहीं कह रहा हूं, मैं तो गुजरात के कह रहा हूं और आपको तहसील और जिला दे रहा हूं।
नहीं, ना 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 मे,
और अभी भी मैंने कह रहा हूं कि नर्मदा के लिए सर्वे लोगों को पीने के लिए सर्वे के किए हैं, उसकी सेक्शन की तारीख अभी अभी दी है, वो भी मैं
मेरी बात चौधरी साहब चौधरी साहब एक
चौधरी
निकालने के लिए तैयार हूं सर।
चौधरी साहब,
चौधरी चौधरी साहब, आप तो राजस्थान के दूरस्थ ज़िले के हो, सिरोही के। अरे सीकर तो जयपुर के सांस के साथ चलता है, एक घंटे सीकर जयपुर का रास्ता है।
अरे सर, अरे अरे शर्मा साहब, अरे अरे साहब, आप कह रहे हो कि सीकर में एक जगह मुख्यमंत्री के सामने के आने के लिए बात कर रहे हो, मैं पाँच साल के अंदर कितने बता दूं आपके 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 शर्मा साहब, अरे शर्मा साहब, अरे
सीकर में महिलाएँ क्यों आ गई मुख्यमंत्री के सामने? रुक जाओ, सिरोही में भी, सिरोही में भी आ जाएँगी। अरे पंजाब से पिछड़े हुए हो, पंजाब तो एक छोटा सा प्रांत है, वहाँ से पिछड़े हुए हो आप।
नहीं नहीं,
आप तो आप शर्मा साहब पंजाब की बात कर रहे हो, मैं तो कह रहा हूं कि आप कितनी बार मुख्यमंत्री के घेराव और कितनी कार्यकर्ताओं के घेराव आपको तो मैं बता दूं, अभी बता दूं साहब, मैं उन्होंने एक एक जगह सीकर में किसी लेडीज ने पानी पीने के लिए मांग कर दी, उसके लिए शर्मा साहब आप कह रहे हो, मैं तो कह रहा हूं कि जो वाटर साहब, मैं मैं एक बात का निवेदन कर चाहता हूं कि वाटर साइड जो पानी का वसाव है, पानी जो पानी पानी
अच्छा लुम्बाराम, एक सेकंड, एक सेकंड, लुम्बाराम चौधरी, ठीक है, एक सेकंड शारदा भाई, एक मिनट, चौधरी साहब एक मिनट, चौधरी साहब, चौधरी साहब, अरे चौधरी, अरे चौधरी साहब, एक मिनट, एक मिनट रुको, रुको भैया,
अरे चौधरी साहब सुनना भी होता है।
जमीन में डालना पड़ता है, पाँच साल के लिए इस सरकार ने वाटर साइड के ऊपर क्या काम किया, मुझे एक बात बता देना शर्मा, मैं मानने के लिए तैयार हूं।
चौधरी साहब, चौधरी साहब एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ, थोड़ा धीरे धीरे, अभी तो बुलेट ट्रेन आई नहीं हिंदुस्तान में, आप तो अभी चला दिए, थोड़ा रुक जाओ मालिक।
जी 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 सर सर सर, अरे हुक्म बिल्कुल
मुझे ये समझाओ, मुझे पता नहीं आप सरकार में रहे कि नहीं रहे, ए, लेकिन सरकार जब राज्य की सरकार या केंद्र की सरकार, मेरी बात समझिएगा गौर से, तभी समझ पाएँगे, तभी उस पर वो टिप्पणी दे पाएँगे। जब राज्य की सरकार कोई आंकड़े जारी करती है तो वो जिला के अधिकारियों से आंकड़े मंगाती है, पार्टी के नेताओं से नहीं, ठीक ना?
जी।
वैसे केंद्र की सरकार जब कोई आंकड़े जारी करती है तो वो राज्य की सरकार, अरे सुनो ना भाई, बीच में नहीं बोलो।
नहीं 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 सर, जो जो सर सर जो आंकड़े बता रहे हुक्म में आपसे निवेदन करना चाह रहा हूँ, वो पानी साफ़ करने के लिए, स्वास्थ्य के लिए इस आंकड़ों से क्या नहीं चाहिए।
नहीं।
लोगों को तो गाँवों में पानी पीने के लिए पानी चाहिए। हमारे इस आंकड़ों से इससे कोई मतलब नहीं है सर।
लुम्बा राम जी लुम्बा राम जी, थोड़ा रुकोगे कि
मेरे
जी जी।
नहीं?
ख्याल से, मेरे ख्याल से लुम्बा राम जी इस विषय को ही नहीं समझे। ये कह रहे हैं लोगों को पीने के लिए पानी चाहिए।
समझ ही नहीं पाए वो वो नहीं समझ पाए ना, दिक्कत यही है, वो समझ ही नहीं पा रहे हैं।
ये कह रहे हैं लोगों को पीने के लिए पानी चाहिए, आंकड़ों से क्या होगा?
नहीं नहीं
ये खुद कह रहे हैं पीने को पानी चाहिए, आंकड़ों
हाँ तो
नहीं
से क्या होगा?
हाँ वो पानी चाहिए तो पानी मिल रहा है साहब, शर्मा साहब, पानी मिल रहा है
नहीं, वो समझ ही नहीं पा रहे। नहीं,
अरे प्रधान जी, प्रधान पानी आपके घर पे आ रहा होगा, आपके घर में
और और पानी
चौधरी साहब
सरकारी बोरिंग होगा।
अरे सर, मैं
आम आदमी से जाकर के पूछो क्या हालत कर दी राजस्थान की नौ महीने ने।
चौधरी साहब, मैंने पानी तो
अभी आप कह रहे हो, मैं तो ये
अगर राजस्थान की नौ महीने में हालत नहीं होती, उपचुनाव में आप हारते नहीं, मुँह की नहीं खाते, आपके दिगंबर सिंह जी दिगंबर नहीं हो जाते।
साहब साहब आप सा, सा, मैं मैं आपको एक निवेदन करना चाहता हूँ कि
भाजपा दिगंबर हो गई, भाजपा भाजपा दिगंबर हो गई एक दिगंबर के चक्कर में।
अरे हार जीत के, के लिए आपके सारा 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 विधानसभा में आपका क्या हुआ उसे उसके उसके ऊपर नहीं जा रहा हूँ। मैं तो एक बात पूछना चाहता हूँ शर्मा साहब ने कि आपने पाँच साल के अंदर आप राजस्थान को पीने के लिए पानी कहाँ कहाँ से लाया वो मेरे को बता दो।
ठीक है, कहाँ से लाया?
मैं हम हम आपने कम से कम पानी जो जो आप
पानी का एक आंदोलन नहीं हुआ पूरे राजस्थान में पूरे
क्या बात
शारदा जी, एक मिनट
पाँच साल।
कर रहे हो?
भाई, ये बहस बेमतलब हो रही है।
आंदोलन तो आपने शायद नहीं देखे हो कि आंदोलन कितने हुए वो हमें बता, मुझे तो एक बता दीजिए शर्मा साहब, आपसे निवेदन कर रहा हूँ कि हमारे आपके मुख्यमंत्री महोदय ने और आपने, जैसे
लुम्बा राम जी,
चौधरी साहब चौधरी साहब चौधरी साहब, नहीं नहीं, चौधरी साहब सुन लीजिए, चौधरी साहब चौधरी साहब, ये भारतीय जनता पार्टी का मंच नहीं है।
मैं तो कह रहा हूँ कि 2003 से 8 तक कितना पानी लाया वो आंकड़े बताने के लिए तैयार हो। अभी हमारा पानी कहाँ से कहाँ लाने के लिए तैयार है वो आंकड़ा आपको बताने के
अरे भाई बड़ा मुश्किल है।
चौधरी साहब चौधरी साहब एक मिनट, चौधरी साहब एक मिनट, ये
लिए तैयार हो, मगर आप सर जी
चौधरी साहब, मेरे मंच पर ऐसी बहस नहीं होगी, माफ करिए।
जी जी जी
लगातार भाषण देने का मंच नहीं है ये, सवाल का उत्तर देने के लिए बुलाया है।
जी जी जी।
प्रवचन किसी भक्ति के कार्यक्रम में, स्तुतिगान पार्टी के दफ्तर में प्रणामी जी के ऑफिस के बाहर, यहाँ नहीं।
नहीं नहीं सर। जी।
यहाँ प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं दीजिए, नहीं तो हाथ जोड़िए और बहस आगे बढ़े। प्रवचन नहीं। कांग्रेस ने क्या किया? कांग्रेस पर जनता ने जनादेश दे दिया, उसका रोना कब तक रोएँगे? मुझे एक सवाल सुन लो ध्यान से चौधरी साहब, पहले सुनोगे नहीं तो जवाब भी नहीं दे पाओगे आप। जब तक समझोगे नहीं तो उत्तर कैसे दोगे?
नहीं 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 सुनूँगा बताओ।
पहले पर्चा पढ़ता है आदमी तब ना जवाब लिखता है इम्तिहान में। आप तो बिना पर्चा पढ़े शुरू हो जाते हो भाषण देना।
नहीं साहब, आपने पानी के लिए बोला तब मैंने कहा पानी के लिए।
नहीं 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 नहीं, पहले सवाल सुना करिए।
जी।
दो हजार बारह तेरह, ध्यान से सुनना, दो हजार बारह तेरह में हुकूमत हिंदुस्तान ने जो रिपोर्ट जारी की भारत सरकार ने, उसमें राजस्थान पहले स्थान पर था। उसके बाद जो रिपोर्ट आई है उसमें राजस्थान ग्यारहवें स्थान पर है। ये हालत क्यों हुई, इसकी जिम्मेदारी किसकी? सिर्फ इतने पर बोलिए, इससे आगे नहीं, इससे पीछे नहीं। लुम्बाराम चौधरी जी,
चौधरी साहब बोलिए।
हाँ आवाज़ नहीं आ रही है। अरे साहब, मैं वापस आपको निवेदन करना चाहता हूँ कि जो आंकड़ों के लिए आप कह रहे हो कि हमारी छह महीने से हमारी सरकार बनी है, उसके अंदर एकदम के आप, आपने आंकड़ा क्या पानी जिस गाँव में जा रहा था उसमें सरकार ने पानी रोक लिया?
ये मेरा आंकड़ा नहीं, आप समझ ही नहीं रहे हो, ये नरेंद्र मोदी का आंकड़ा है।
क्या क्या मतलब?
उससे उनसे बहस करो ना जाके।
अरे नरेंद्र, अरे साहब, नरेंद्र मोदी के आंकड़े, मैं तो कह रहा जी।
मज़ाक कर रहे हैं लुम्बाराम जी, आप आप पता नहीं कैसे कार्यकर्ता है और क्या राजकाज समझते हैं, मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ।
अरे
ये ये आंकड़ा मोदी की सरकार ने बना के भेजा है, amitabh agnihotri ने नहीं। जाके मोदी का गला पकड़िए कि हमारी हमारी महारानी के विरुद्ध ऐसा आंकड़ा कैसे जारी कर दिया।
अरे साहब, अमिताभ जी चौधरी
जाइए ना, दिल्ली धरना दीजिए जाके, यहाँ काय को बहस कर रहे हो?
नहीं, हमारे दिन दिन देने जाने की ज़रूरत नहीं है साहब।
नहीं, आप कर भी नहीं पाएँगे चौधरी साहब, आप लोग कर भी नहीं पाएँगे, ये भी जान लीजिए।
ये आंकड़ों के लिए सवाल नहीं नहीं साहब, कर, हम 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 हम, हम तो कह रहे हैं कि साहब पानी लाकर ला रहे हैं दूसरे राज्य से साहब, दूसरे राज्य से मैंने अमीन साहब से मैं निवेदन करना चाहूँगा, दूसरे राज्य से पानी ला रहे हैं पीने के लिए, हम व्यवस्था करवा रहे हैं हमारी सरकार।
जमाना बदल गया। नहीं शारदा जी, शारदा जी, शारदा जी, शारदा काम, शारदा काम जी, आप सुन रहे हैं?
जी हाँ जी हाँ।
चौधरी साहब वही बोलेंगे जो वो याद करके आए हैं या कार्यालय ने जितना बताया है, ठीक है ना?
नहीं नहीं याद नहीं था, पानी के
साहब
वो उससे इतने अतिरिक्त नहीं बोलेंगे, वो तर्क सुन नहीं, वो तर्क सुनना नहीं चाहते, तर्कपूर्ण जवाब देना नहीं चाहते।
लिए बोल रहा हूँ मैं मैं आंकड़ों के लिए नहीं बोल रहा हूँ।
उन्होंने एक बात समझ ली कि जो भी सवाल हो ईरान से तुरान तक का एक ही लाइन बोलो, माननीय मुख्यमंत्री महान है, माननीय मुख्यमंत्री बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सब अच्छा हो जाएगा। भाजपा के ज्यादातर लोगों में यही बीमारी आ गई, तर्क पर कोई बात ही नहीं करना चाहता, स्तुति गान में लगे हुए हैं। सरकारें स्तुति गान से नहीं चलती, कौन समझाए? लोग जवाहरलाल की भी आलोचना करते थे इस देश में, वाजपेयी की भी आलोचना होती थी। आप लोग आरती हर वक्त दिन में भी आरती किए जा रहे हो। अजब हाल है भाई, आंकड़े पर बात नहीं, तर्क पर बात नहीं, किसी फैक्ट पर बात नहीं। शारदा जी, ये क्या तमाशा है भाई?
ये ये दुर्भाग्य है कि हम प्रदेश की बहबूदी के लिए, प्रदेश के विकास के लिए भी एकमत होकर के काम करने को तैयार नहीं है। हर चीज में राजनीति शामिल है, ये दुर्भाग्य है। जबकि लुम्बाराम जी तो प्रधान रहे हुए हैं सिरोही के, वरिष्ठ नेता हैं, प्रधानी बहुत छोटी चीज नहीं है, एमएलए से भी भारी भरकम कद होता है प्रधान का। और जवाबदेह इनको होना पड़ेगा ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर के जो हालात राजस्थान के अब बिगड़े हैं। इनको शायद ये भी नहीं पता, एक आंकड़ा शायद ये भाजपा कार्यालय से पूछ करके सुन करके आए होंगे, 26 लाख रुपए वसुंधरा जी ने किसी पेयजल योजना के लिए दे दिए।
26 लाख में क्या होता है?
ये ये योजना, ये यो, यह योजना, यह योजना, यह योजना केंद्र द्वारा संचालित है।
मैं मैं मैंने साहब सर में मैं
90% पैसा केंद्र सरकार देता है, मॉनिटरिंग प्रधानमंत्री करते हैं, राजस्थान में इसकी मुखिया मुख्यमंत्री होती है। आपको जवाब देना चाहिए और वरना अपने मुख्यमंत्री जी को पार्टी कार्यालय में बुला करके पूछना चाहिए, मुख्यमंत्री जी राजस्थान को क्यों आप बिल्कुल ऐसे पायदान पर ले जा रही है कि हम लोग जवाब नहीं दे पा रहे संगठन के
नहीं सर, तो मैं आप शर्मा जी,
चौधरी साहब एक मिनट रुक जाइए।
लोग। जाइए।
बिल्कुल चौधरी साहब, नहीं बिल्कुल शारदा जी वक्त हमारा ही खत्म हो रहा है।
आप हेलो।
चौधरी साहब आपसे मेरा आखिरी सवाल होगा ये, सीकर में जो मसला आया था जहां पर महिलाएं मुख्यमंत्री का घेराव कर रही थी, आपने, आपको बताने की जरूरत नहीं है कि वहां पर पानी की समस्या है या नहीं, मुख्यमंत्री के घेराव किया और कई अधिकारी नप गए, ये आपको जान, जानकारी होगी। बाद में जब मुख्य मुख्यमंत्री ऑफिस से ये पता कराया गया कि उस गांव में पानी की समस्या है या नहीं, तो पता चला कि उस गांव में पानी की समस्या है, जबकि वहां के जलदाय विभाग के अधिकारियों ने सीएमओ को यह रिपोर्ट भेजी थी कि गांव में पानी की समस्या नहीं है। उन अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं हुई। सुरक्षा के नाम पर कुछ अधिकारी नप गए, लेकिन जलदाय विभाग के अधिकारियों पर न, पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। ऐसे चलेगा जलदाय विभाग? ऐसे डर बनेगा उनके ऊपर? चौधरी साहब,
हेलो,
आवाज आ रही है आपको?
नहीं, बीच में आवाज थोड़ी कट रही थी।
जी
हेलो, हाँ सर, जो आपने
ये बताइए। हाँ बोलिए।
आप जो या कहाँ की बता रहे हो तो आवाज आवाज कट रही है?
सीकर में मुख्यमंत्री का घेराव हुआ था, पानी की समस्या को लेकर कुछ अधिकारी नपे थे। वहां पर मुख्यमंत्री और कार्यालय से जब जानकारी ली गई तो पता चला कि गांव में पानी की समस्या है, लेकिन जलदाय विभाग के अधिकारियों ने मुख्यमंत्री दफ्तर को बताया था कि उस गांव में पानी की समस्या नहीं है। कोई अधिकारी क्यों नहीं नपे जलदाय विभाग के?
नहीं सर, आप जो कह रहे हो सीकर के लिए एक के लिए अपना शर्मा साहब भी बोल रहे हैं, आप ही कह रहे हो, मैं सर आपकी बात मान रहा हूं कि बिल्कुल जहां कहीं पानी की प्रॉब्लम होगी तो लोगों ने बिल्कुल मुख्यमंत्री जी जाए या कोई भी मंत्री जाए तो मंत्री के लिए लोग सामने आते हैं और घेराव करके कहते हैं बिल्कुल कि भाई हमारी प्रॉब्लम है तो बताते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
ये बड़ी समस्या है चौधरी साहब।
तो हमारे मुख्यमंत्री आ, आप आप
आप आप एक गांव के आंकड़े को माने, चौधरी साहब आप एक गांव के आंकड़े को मानेंगे नहीं, आप केंद्र के आंकड़े को नहीं मानेंगे, भाई साहब कौन सा आंकड़ा मानेंगे?
सर आप जहां पर पानी की ऐसी सर पानी की ऐसी चीज है, आप जो ये जो
नहीं चलिए, वक्त हमारा खत्म हो गया, वक्त खत्म हो गया। चलिए अमिताभ जी संपादक की टिप्पणी।
लुम्बा राम जी आप सुन लो, जब बोलने कहते थे बोल नहीं, बोलते नहीं, अब आप बोल रहे। लुम्बा राम जी ठीक है, आ गई बात, आ गई भैया,
अरे चौधरी साहब ठीक है, वक्त वक्त खत्म हो गया चौधरी साहब।
ये कहना चाहता हूं कि हमारी जो जो बड़ी बड़ी योजना है, बड़ी योजना के ऊपर सारा काम चालू किया है सरकार ने।
चलिए ठीक है,
ठीक किया, ठीक किया, अच्छा किया, और करिए, ठीक है, बड़ी बड़ी खुशी की बात है। लुम्बा राम जी साल भर पहले यही बात अशोक गहलोत कह रहे थे कि सब अच्छा है, तब भी amitabh agnihotri कह रहे थे अच्छा नहीं है, आंख खोलो। वो भी कहते थे आंकड़ों में मत जाओ। जनता ने बता दिया, आपको भी यही बीमारी लग गई, आप भी उसी बीमारी के शिकार हो गए। थाली सजाई, उसमें कपूर बत्ती रखी और जय अंबे गौरी मैया, जय अंबे गौरी शुरू। उससे शासन चलेगा?
नहीं, अब मत बोलिए, अब ये परंपरा नहीं हमारे चैनल की। चौधरी साहब, नहीं, अब सुन लीजिए। आप किसी तर्क को सुनने को तैयार नहीं, किसी आंकड़े को मानने को तैयार नहीं, आप ये मानने को तैयार नहीं कि उपचुनाव में आपकी बत्ती क्यों गुल हो गई, आप मानने को तैयार नहीं, समीक्षा करने को तैयार नहीं, आप अच्छा शासन कैसे देंगे, कैसे गारंटी मान लूँ? जब आपने सुनना, समझना और सोचना तीनों बंद कर दिया, तब आप कैसे अच्छा शासन दे सकते हैं? आप नरेंद्र मोदी की सरकार के द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट को मानने को तैयार नहीं, और अव्वल तो किसी पार्टी की सरकार हो, अगर भारत सरकार कोई रिपोर्ट जारी करती है तो वो हर राज्य पर प्रमाणिक होती है, वो कोई लुम्बाराम चौधरी और परनामी के कहने से बनेगी क्या? ये समझ नहीं, ये समझना नहीं चाहते, दो ही बातें हैं, या तो हम समझ ही नहीं पाते, ये समझना नहीं चाहते। ये पार्टी का मंच नहीं ना लुम्बाराम जी। मैं फिर आगाह कर रहा हूँ, राजस्थान में पानी का संकट है। राजस्थान में पानी की जो लुम्बाराम जी, मुझे आपकी आवाज बंद करनी पड़ेगी, लगातार बोलेंगे तो। हमारे कार्यक्रम का एक तरीका है, अंतिम टिप्पणी में फिर वक्ताओं को थोड़ा देर मौन होना पड़ता है। मेरा निवेदन है उस मर्यादा का स्मरण रखें। लगातार कमेंट्री में फिर बोलना मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए। जो आंकड़े आए केंद्र सरकार के, ये समाचार प्लस नहीं लाया, ये कांग्रेस नहीं लाई। आप इन आंकड़ों पर बात ही करने को तैयार नहीं। जयपुर में भी आपका कोई नौजवान घूम रहा था, वो कह रहे थे कि जी अरे आंकड़े हैं, ये सब बेकार की बात है। ये कैसे बेकार की बात होगी भाई? पहले इस पायदान से ग्यारहवें पायदान पर सूबा आ गया और भाजपा कह रही बेकार की बात है, इसका कोई मतलब नहीं। किसकी बात मानेंगे? और लुम्बाराम जी, आपके ज्ञानवर्धन के लिए बता दूँ, इससे थोड़ा शायद आपका ज्ञानवर्धन हो, दुनिया भर में स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा, स्वच्छता, आर्थिक संपन्नता, गरीबी, इन सब के बारे में जब कोई योजना राय बनाई जाती है तो आंकड़ों के ही आधार पर बनाई जाती है, कहीं सुनी बातों के आधार पर नहीं बनाई जाती। ये आपकी जानकारी में होना चाहिए तथ्य। चाहे कोई भी माननीय कितना भी गंभीर हो जाए, फिर भी कहीं सुनी बातों पर नहीं बनती ना राय। कोई भी राय नीति बनती है, कोई भी दृष्टि बनती है सरकार की, विश्व की, किसी भी उस संगठन की, संस्था की, वो आंकड़ों के ही आधार पर बनती है। और आप तो मुझे हैरानी है, भाजपा तो बुद्धिजीवी लोगों की पार्टी हुआ करती थी एक दौर में। आप लोग बहसी बहस शुरू करते हो आंकड़े पाकड़े बेकार हैं, हटाओ। क्यों?
नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो जो बोल रहा है उसको भी आप फर्जी बता रहे हो। करो जी ने ऐसा कुछ नहीं, कोई अपराध नहीं हो रहा राजस्थान में। अभी परसों आपके नेता मुझसे कह रहे थे, पानी का मसला आया, आपने कह दिया ये भी सब बेकार है, हमसे सुनो, हम बता रहे हैं सच्ची बात, पूरे सब राजस्थान में बड़ी बड़ी योजनाएँ आ गई, 26 लाख रुपए दे दिया मुख्यमंत्री जी ने, अब और क्या चाहिए? ये तो नहीं होगा, इतने से तो बात नहीं बनेगी। इतने से अगर बात बनती होती लुम्बाराम जी, तो राजस्थान में ये संकट तो बहुत पहले दूर हो गया होता। और आपकी जानकारी के लिए एक बात बता दूँ, शायद आपका इससे भी ज्ञानवर्धन हो, नहीं तो पार्टी में जब बैठो कार्यालय में तो अपने साथियों को भी बताना कि भाई आप लोग भी टीवी में बहस में जाओ तो थोड़ा लिख पढ़ के जाओ। जलदाय विभाग को जो काम करना था लुम्बाराम जी, उस काम का छह महीने में पचास फीसदी काम होना चाहिए, आंकड़ा ये कहता है, ठीक है ना? पचास फीसदी पहली छमाही, पचास फीसदी दूसरी छमाही में। आपके जलदाय विभाग ने केवल तेरह फीसदी काम किया और आप कह रहे हो कि माननीय मुख्यमंत्री जी की स्तुति में सब लोग शामिल हो जाओ। कैसे शामिल हो जाऊँ? मैं तो नहीं हो सकता, राजस्थान तो नहीं हो सकता। मूल सवाल यह है कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता या तो समझना नहीं चाहते या समझते नहीं, वो राजस्थान की पीड़ा को महसूस नहीं कर रहे। उनको लगता है लुम्बाराम जी आपका प्रमोशन हो जाएगा पार्टी में, थोड़ा धैर्य रखो भाई। मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी ये मानकर चल रही है कि पांच साल का पट्टा मिला है, मेरी मर्जी चाहे जैसे सत्ता चले, ये तरीका ठीक नहीं। प्यासा राजस्थान आपकी पगड़ी उतार लेगा चौधरी साहब, आपकी पगड़ी उतार लेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। मैंने बड़ों बड़ों की पगड़ी उछलते देखी है, बड़ों बड़ों की पगड़ी उछलते। आज तो आप मुस्कुरा लीजिए क्योंकि राजस्थान का हलक प्यासा है और लुम्बाराम चौधरी के चेहरे पर मुस्कुराहट है। ये जनता के नेता हैं। राजस्थान का आवाम देखे लुम्बाराम जी खिलखिला के हंस रहे हैं, क्यों? क्योंकि राजस्थान का गला प्यासा है। ये जनता है, जनता देख रही है। इस दंभ का उत्तर जनता देगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
तो चलिए आज के इस चर्चा में अभी बस इतना ही। शारदाकांत जी बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में जुड़ने के लिए। लुम्बाराम चौधरी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अमिताभ जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में जुड़ने के लिए। फिलहाल बिग बुलेटिन में अभी बस इतना ही।